एक बात और आपको बताऊं याद रखिएगा कि दवा जब कोई दवा आप अंदर लेते हो तो वो किस वे में काम करती है पता है अगर आप दिमाग से सोचो और आप एक बात बताता हूं एक एक सची घटना बताता हूं आपको उसके बाद हम लोग आगे चलेंगे देखें एक किसी ना दो लोगों को बुखार हो गया अब एक बंदे को तो रियल दवाई दी गई फीवर को ठीक करने की पर उसको कहा गया कि कोई पका नहीं है कि इससे ठीक हो जाएगी उसको ये दिया गया और उसके अंदर दिमाग में डाउट भी डाल दिया गया समझो उसको फीवर की दवाई दी गई और उसके दिमाग में डाउट डाल दिया गया कि भाया पका नहीं तरह फीवर ठीक हो जाए दूसरे बंदे को fever की दवाई दी ही नहीं गई उसको ऐसी random गोली दे दी बले ये चूसने की गोली भहिया चूसो और उसको बोला इसे 100% आपका fever ठीक हो जाएगा आप बिलीव करेंगे कि 5 दिन बाद जिसको random दवाई दी गई थी उसका fever ठीक हो गया लेकिन जिसको real दवाई दी गई थी उसका fever ठीक ही नहीं हुआ इसका मतलब कोई भी vaccine या दवाई के साथ एक चीज और जुड़ी हुई है वो है आपका positive thought process अगर आप यकीन करोगे कि ये मुझे पूरी तरह से ठीक कर देगी तो वो पक्का काम करेगी